हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है DK Sir Classes में। उम्मीद है कि स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और तैयारी एकदम जबरदस्त शुरू हो चुकी होगी। आज की इस वीडियो में देख सकते हैं बाबू, क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए फिजिक्स का ये मॉडल पेपर 2025। जितने भी प्यारे बच्चे, बोल दूं, जितने भी प्यारे बच्चे 2025 में बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं और फिजिक्स का आपका पेपर बाबू 6 मार्च को है, 6 मार्च को है, तो आज की ये वायरल मॉडल पेपर को अच्छे से बस पढ़ के चले जाना। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन टकराएंगे बाबू, सेम टू सेम। ये जो देख रहे हैं ना, एक एक क्वेश्चन को ऐसे सेलेक्ट करके मॉडल के रूप में तैयार किया गया है जो 6 मार्च 2025 को एकदम बिल्कुल क्वेश्चन फंसेंगे। तो आज की वीडियो जो आप देख रहे हो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में हम ऐसे क्वेश्चन को दिखाने जा रहा हूँ बाबू। सबसे पहले तो आपको दिखा दूं किस टाइप से क्वेश्चन होने वाला है। एक एक क्वेश्चन जो है इसमें एकदम मॉडल के थ्रू सेट किया गया है। और यहाँ पे आपको दिखा दूं, यहाँ पे सॉल्यूशन के लिए मैं रखा हूँ ताकि आपको एक एक चीज़ का सॉल्यूशन निचोड़ भी दूँ। और यहाँ पे देख सकते हैं अति लघु उत्तरीय जैसे पेपर में आता है ना, वैसे ही सेम टू सेम मैंने क्वेश्चन को सेट किया है। और एक एक क्वेश्चन का न्यूमेरिकल क्वेश्चन कैसे करना है, सारा चीज ए टू जेड चीजें मैं इस वीडियो में बताऊंगा। एकदम बेहतर वीडियो होने जा रहा है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे परिपथ से रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चन इसमें अटेम्प्ट करने हैं। और इस क्वेश्चन को अच्छे से अगर तैयार करके जाते हो बाबू, समझिए कि फिजिक्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको तैयार हो जाएंगे। चलिए बिना देरी के सबसे फटाफट से पहले बहुविकल्पी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। अब बढ़िया से इत्मीनान से एकदम धैर्य समझिएगा, अपने नोटबुक में भी निकाल लीजिए, नोट करते चलिएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको दिखा दूं बाबू, ये जो देख रहे हो यहाँ पे क्वेश्चन जो आएगा आपका पेपर, यहाँ पे सबसे पहले नंबर क्वेश्चन जो रहेगा इसमें, ये आपके कितने बहुविकल्पी आएंगे प्यारे बच्चों, तो आपके छह बहुविकल्पी। सबसे पहले क्वेश्चन इसमें दिया है क नंबर कि एक कोण वाले प्रिज्म के पदार्थ का यहाँ पे अपवर्तनांक जो दिया है बाबू, ये अंडर रूट दो है। बोला है कि प्रिज्म के अपवर्तनांक कितना है, अंडर रूट दो दिया है इसमें। और इसके बाद बोला है तथा न्यूनतम विचलन कोण, यानी न्यूनतम विचलन कोण बोलता है इसको डेल एम से डिनोट करते हैं, और इसका मान दिया है नब्बे अंश माइनस ए। तो बोला है कि ए का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि ए का मान बताना है। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। सबसे पहले किसी भी न्यूमेरिकल को, चाहे बहुविकल्पी हो चाहे दीर्घ उत्तरीय अति लघु हो, सबसे पहले पहचानिए कि किस चीज का मान दिया है, किस चीज का मान हमें फाइंड आउट करना है। तो ये प्रिज्म जो है ए कोण वाले का यहाँ पे म्यू का मान दे दीजिए दिया है, या एन बोल सकते हैं, ठीक है ना। एन का मान अंडर टू दिया है। इसके बाद न्यूनतम विचलन को डेल एम से डिनोट करते हैं बाबू। चलिए सबसे पहले आपको डिनोट करना सिखाते हैं और एक एक चीज को यहाँ पे सॉल्यूशन बताते हैं। बिना देरी के हम सारे क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या क्या दिया है भाई इसमें हम आपको बता दें, दिया क्या इसमें थोड़ा समझा देंगे तो बेहतर रहेगा। यहाँ पे एन का मान कितना दिया था बाबू, अंडर रूट में दो दिया था। एन का मान कितना दिया था, अंडर रूट में दो दिया था। और डेल एम यहाँ पे बोले तो डेल एम का मान कितना है भैया, यहाँ पे थोड़ा सा इरेज कर लूं। यहाँ पे देखिए एन का मान कितना दिया था बाबू, एन का मान अंडर रूट में दो दिया था। इसके बाद आपको डेल एम का मान कितना दिया था, डेल एम का मान नब्बे अंश और माइनस का ए दिया था, यही था ना। और आपसे पूछा था कि ए यानी प्रिज्म ए का कोण जो है यहाँ पे इसका मान बताइए। सभी बच्चों को इसका फॉर्मूला याद होना चाहिए तभी आप कर पाएंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले एक एक चीज समझाते हैं। फॉर्मूला क्या होता है बाबू, एन बराबर, सभी बच्चों को याद होना चाहिए, एन बराबर क्या होता है, साइन, यहाँ पे क्या बोलते हैं, ए प्लस डेल एम, क्या होता है बाबू, डेल एम, और बट्टे का क्या होता है, दो। फिर बड़ा वाला बट्टा लगाते हैं बाबू, इसके बाद क्या होता है, साइन ए बाई टू होता है, होता है ना, साइन ए बाई टू। इसी पे तो रख के सॉल्यूशन करना है। एन का मान यहाँ पे दिया है अंडर रूट टू, एन की जगह लिख लीजिए अंडर रूट में टू लिख लीजिए बराबर। इसके बाद साइन कितना है, साइन है, और यहाँ पे कोष्टक में ए, और यहाँ पे प्लस, प्लस कितना दिया है, डेल एम का मान कितना होगा, नब्बे अंश और माइनस का ए है, और फिर बटा में क्या है बाबू, दो है। इसके बाद फिर बटा है, फिर साइन ए बाई टू है, साइन ए बाई क्या है बाबू, टू है। अब देखिए प्यारे बच्चों इसमें क्या कट रहा है, प्लस और माइनस से ये तो कट जाएगा, ये नब्बे अंश को दो से डिवाइड करेंगे तो ये भी कट के पैंतालीस अंश बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं, बिल्कुल सर। अब यहाँ पे इसको लिखिए फिर अंडर रूट में दो बराबर साइन लिखिए, ऊपर क्या बचा है, केवल पैंतालीस अंश, और बटे में क्या है भाई, साइन ए बाई टू, यही है ना। तिर्यक गुणा कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई, इसके भी बटा में कुछ नहीं तो एक ले सकते हैं, आराम से करिए प्यारे बच्चों, समझ लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक। क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो साइन क्या हो जाएगा, साइन ए बाई टू और इंटू ये अंडर रूट में टू, यही ना होगा यहाँ पे। इसके बाद बराबर क्या है, यहाँ पे पैंतालीस अंश, वो भी साइन में है, साइन पैंतालीस अंश दिख रहा है ना। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करिए फटाफट से। यहाँ पे देखिए साइन लिखेंगे बाबू, sine A by two into under root में क्या लिखेंगे, दो, और बराबर साइन पैंतालीस अंश को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं one by under root two के रूप में। यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, एक बटे रूट टू हो गया ना। अब इसको क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई बस कर देना सिंपल तरीके से। क्या लिखेंगे, साइन ए बाई टू, और ये जो होगा बराबर के रूप में इधर मल्टीप्लाई होगा क्रॉस मल्टीप्लाई में, तो एक बटा में अंडर रूट टू गुणे अंडर रूट टू हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे लिख सकते हैं साइन ए बाई टू बराबर क्या हो जाएगा बाबू, ये हो जाएगा एक बटा में दो हो जाएगा, हो जाएगा ना, ये अंडर रूट से अंडर रूट हट जाएगा, केवल एक बटे दो हो जाएगा, ठीक। अब यहां से क्या करेंगे बाबू, यहां से सिंपल तरीके से कितने अंश का मान जो होता है एक बटे दो होता है, साइन तीस अंश का, कितने अंश का, साइन तीस अंश का होता है। यहां पे लिख लेंगे sine A by two is equal to, यहां पे लिख सकते हैं साइन एक बटे दो को कितने अंश के रूप में, तीस अंश के। अब साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा ना, यहाँ पे एक बटे दो बचेगा, एक ब, ए बटे दो और इज इक्वल टू तीस अंश। क्रॉस मल्टीप्लाई गुणा कर लेंगे तो ए का मान कितने अंश आएगा, तीस अंश में दो से गुणा करेंगे तो ए बराबर कितना आ जाएगा बाबू, साठ अंश आ जाएगा। कितना अंश, ए का मान हम लोग कितने अंश निकालिए, साठ अंश। बहुत ही सिंपल तरीके से। अब चलते हैं, देखते हैं कौन सा विकल्प सही था। इसको हम आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बाबू, क्योंकि इरेज करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक का मान साठ अंश आया है, यानी प्रिज्म के एक का मान हम लोगों ने निकाल लिया है साठ अंश। चलिए दिखाते हैं, देख सकते हैं कितना आया बाबू, ये वाला जो विकल्प है यहाँ पे साठ अंश आ गया ना। सिंपल तरीके से क्वेश्चन को करना सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए, बार बार करने का कम समय लगेगा, ठीक। इसके बाद ख नंबर देखिए, विद्युत फ्लक्स का मात्रक होता है। एकदम वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विद्युत फ्लक्स का मात्रक पूछा है ना, तो क्या होता है, सभी बच्चे को मालूम है कि वोल्ट इंटू मीटर होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, वोल्ट इंटू मीटर होता है, यानी कि दूसरा विकल्प एकदम सही है। ऐसे ही पेपर एकदम बिल्कुल बन के आएगा, थोड़ा अच्छे से तैयारी करिएगा, एक एक क्वेश्चन हम अच्छे से समझाएंगे। आगे चलते हैं, ग नंबर की तरफ बढ़ेंगे बाबू। हाँ चलिए देखिए क्वेश्चन क्या बोला इसमें, ग नंबर में कि एक कुंडली के सिरों के बीच, एक कुंडली के सिरों के बीच 40 वोल्ट का प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाने पर इसमें 80 मिली एम्पियर, कितने मिली एम्पियर, 80 मिली एम्पियर की धारा जो है प्रवाहित होती है, प्रवाहित हो रही है। तो बोल रहा है कुंडली का प्रेरणिक प्रतिघात बताइए। सबसे पहले किसी भी न्यूमेरिकल को करने से पहले आपको ये पहचान आना चाहिए कि किस चीज़ का वैल्यू दिया है, क्या हमें फाइंड आउट करना है, तब इसके बाद फार्मूला अप्लाई करेंगे, फटाफट इसका आंसर कर लेंगे। चलिए इसमें सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया, 40 वोल्ट, ये किस चीज का मान दिया है भाई, ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज, यानी बोल सकते हैं वी एल का मान यहाँ पे कितना दिया है, 40 वोल्ट दिया है बाबू। इसको हम सॉल्यूशन अभी जस्ट करेंगे, ठीक। इसके बाद इसमें 80 मिली एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, इसका मतलब यहाँ पे I L का मान दिया है, इसको मिली एम्पियर को एम्पियर में चेंज करेंगे। इसके बाद कुंडली का प्रेरणिक प्रतिघात हम लोग निकालेंगे। चलिए सादा पेज पे लेके चलते हैं और फटाफट से हम लोग इसको करेंगे सॉल्यूशन। हाँ आ चुके हैं सादा पेज पे। हाँ देखिए ध्यान से, एक एक चीज थोड़ा ध्यान समझेंगे ना तो कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। चलिए ध्यान दीजिएगा, क्या क्या दिया था भाई यहाँ पे। सबसे पहले V, यहाँ पे वी एल का मान दिया था ना, यानी कि प्रत्यावर्ती वोल्टेज कितना था, तो 40 वोल्ट था। कितना था बाबू, 40 वोल्ट दिया था ना। इसके बाद यहाँ पे ये देखो वोल्ट को मैंने इस तरीके से लिख दिया, कोई बात नहीं, वोल्ट है। इसके बाद यहाँ पे क्या देता, I L का मान, धारा का I L का मान कितना दिया था भाई, तो ये 80 मिली एम्पियर। एम ए का मतलब क्या हुआ, मिली एम्पियर। अब we know that, हम सभी जानते हैं कि किसी भी मतलब के वैल्यू को हम एक स्टैंडर्ड यूनिट में करते हैं, इसका इकाई जो होगा इसको छोटा यूनिट में दिया, जैसे वोल्ट में दिया, तो इसको मिली एम्पियर को हम किसमें बदलेंगे, एम्पियर में। सबसे पहले क्या करेंगे, 80 और गुणे कर देंगे 10 के पावर माइनस तीन, ये हमारा क्या आ गया एम्पियर के रूप में, ठीक है बाबू। अब देखिए क्या पूछा था इसमें, यानी कि प्रेरणिक प्रतिघात पूछा था, उसको हम एक्स और एल से डिनोट करते हैं बाबू, प्रेरणिक प्रतिघात को, और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा लीजिए, ठीक है ना। अब इसके बाद क्या करेंगे, प्रेरणिक प्रतिघात निकालने के लिए एक्स एल बराबर फॉर्मूला होता है वी एल और बटा में I L होता है। याद रखिएगा, अच्छे से थोड़ा फॉर्मूले तैयार करके रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। अब बस मान पुटअप करिए, कितना दिया है बाबू, 40 दिया है, और इसका कितना निकाले हैं I L का हम लोग जो ये अभी तुरंत हम लोग बदले एम्पियर में, कितना है यहाँ पे 80 और गुणा 10 के पावर माइनस तीन हो जाएगा, ठीक है। इसको हम ऊपर लेके जा सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल सर, 40 और गुणे 10 के पावर को प्लस में 3 लिख सकते हैं और बटे में कितना है 80। अब क्या करेंगे, इसको काट देंगे एक जीरो से एक जीरो। अब यहाँ पे चार एकम चार, चार दूनी आठ, यानी कि एक बटे दो, एक बटे दो और गुणे दस के पावर तीन है ना। इसको हम सीधे सीधे क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम लोग इसमें से आधा कर देंगे, एक हजार का आधा का मतलब दस के पावर तीन का मतलब एक हजार, इसमें दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा बाबू, पाँच सौ। इसका मतलब क्या हुआ, पाँच सौ, ये हमारा ओम आ जाएगा, ठीक है। यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। पाँच सौ ओम देखिए किसमें आ रहा है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे बच्चों। चलते हैं पाँच सौ ओम देखते हैं कौन सा ऑप्शन में दिया था, ठीक है। यहाँ पे आ चुके हैं, यहाँ पे पहला ही विकल्प सही है, पाँच सौ ओम दिया है ना, एक कदम बिल्कुल इसी तरीके से करना है। आगे क्वेश्चन दिया है, इसमें चलते हैं।
आगे क्वेश्चन इसमें क्या है, घ नंबर देखिएगा बाबू, थोड़ा सा बढ़िया से तैयारी करिए। वन अपान यहाँ पे अंडर रूट में mu naught into epsilon naught का मात्रक पूछा है। अब वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप देखिएगा पेपर उठा के, उस पेपर में हर एक साल पूछता रहता है इस टाइप के क्वेश्चन। तो क्या होता है, one by upon one upon देखिए अंडर रूट में epsilon naught into mu naught, mu naught into epsilon naught का यहाँ पे मात्रक पूछा है। तो क्या होता है प्यारे बच्चों, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, इसको ये थर्ड नंबर जो ऑप्शन दिया है वेबर प्रति यहाँ पे मीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलते हैं अगला क्वेश्चन अंक नंबर <clears throat> देखिए क्या लिखा है इसमें कि जीरो केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक कितना होता है, जबकि वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। पूछा है ना कि जीरो केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक कितना होता है, तो ये विद्युत रोधी होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, विद्युत का रोधी होता है, ठीक है ना। अच्छे से तैयार कीजिए पेपर में आने वाले क्वेश्चन से। चलते हैं आगे की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है ये लास्ट बहुविकल्पी है, इसके बाद से हम लोग अति लघुत्तरीय स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल अच्छे तरीके से देखेंगे। छह नंबर क्वेश्चन क्या है कि वायु के सापेक्ष, इस टाइप से क्वेश्चन हर एक साल आता है, आप अच्छे से तैयारी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। कह रहा है कि वायु के सापेक्ष जल और कांच के अपवर्तनांक जो है क्रमशः दिया है चार बटे तीन एवं पांच बटे तीन है। कह रहा है कांच का जल के सापेक्ष यहाँ पे अपवर्तनांक होगा, ठीक है ना, क्या होगा। फिर आईएमपी ये क्वेश्चन है, इसमें सबसे पहले ट्रिक बताएंगे आपको। इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो सॉल्यूशन कैसे करना है, बिल्कुल यहाँ पे कर दे रहे हैं भाई। देखिए सबसे पहले आपको ध्यान ये रखना है किसके सापेक्ष क्या दिया है, तो वायु को टारगेट में लिया है, वायु के सापेक्ष एक बार जल दिया है, एक बार वायु के सापेक्ष कांच दिया है, और इस दोनों का अपवर्तनांक सामने क्रमशः दिया है। पूछा है कि कांच और जल का यहाँ पे अपवर्तनांक क्या होगा इसके सापेक्ष। तो सबसे पहले क्या क्या दिया है, वायु के सापेक्ष जल डिनोट करिए, सबसे पहले डिनोट करने आना चाहिए क्या है, तो वायु के सापेक्ष यहाँ पे लिखेंगे ए, अपवर्तनांक को एन से डिनोट करते हैं, जल, जल का वाटर होता है ना, तो ए एन डब्ल्यू का मान चार बटे तीन लिख लेंगे। क्या लिखेंगे बाबू, चार बटे का तीन। अब ऐसे ही वायु के सापेक्ष कांच, तो वायु का मतलब ए और कांच का ग्लास होता है जी लिख लेंगे, इसका मान कितना है पांच बटे का तीन दिया है, पांच बटे का क्या होगा बाबू, तीन होगा। और पूछा लास्ट में क्या है इसमें कि कांच का जल के सापेक्ष, कांच का जल के सापेक्ष यानी कि कांच मतलब ग्लास का यहाँ पे जल के वाटर के सापेक्ष मान निकालना है। इसके लिए आपको फार्मूला याद होना चाहिए, फार्मूला नहीं याद रहेगा तो बिल्कुल गलती आंसर आएगा भाई। तो अच्छे से तैयारी कीजिए।
फार्मूला क्या हो जाएगा, यहाँ पे जी एन डब्ल्यू का मान निकालना है, जी एन डब्ल्यू बराबर कर लेंगे, यहाँ पे देखिए वायु के सापेक्ष जल बटे में वायु के सापेक्ष कांच हो जाएगा। यहाँ पे क्या लिखेंगे, ए एन डब्ल्यू बटे में क्या हो जाएगा, ए एन जी, क्या होगा, ए एन जी। मान पुटअप करिए, चार बटे तीन, यहाँ पे चार बटे तीन, फिर बड़ा वाला बट्टा लगाइए, पाँच बटे का तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे सीधे सॉल्व करिए, चार बटे तीन हो जाएगा, ये मान पलट के तीन बटे क्या आ जाएगा, पाँच, तीन से तीन कैंसिल, बचेगा क्या बाबू, चार बटे पाँच। कौन सा ऑप्शन में दिया है चार बटे पाँच? यहाँ पे एक ऑप्शन मिस्टेक हुआ था मुझसे, यहीं पे चार बटे पाँच लिखना चाहिए था, मैंने छोड़ दिया था। तो ये ऑप्शन मतलब कि मान लीजिए कि यही वाला चार बटे क्या होगा, पाँच, इसका आंसर आएगा। ठीक है, बिल्कुल अच्छे से तैयारी कीजिए, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे आपके। छह बहुविकल्पी कंप्लीट। अब हम लोग चलेंगे यहाँ से अति लघुत्तरीय प्रश्न के ए, मतलब क्वेश्चन देखेंगे। मोस्ट मोस्ट थ्योरी कैसे पूछेगा क्वेश्चन, आपको सारे क्वेश्चन से हम यहाँ पे अवगत कराएंगे, ठीक है ना। देखिए बाबू, अति लघुत्तरीय प्रश्न कैसे तैयार करना है और एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे कि देख लीजिए, दूसरा के क लिखा है ना कि विद्युत विभव की परिभाषा दीजिए और इसकी बीमा भी लिखिए। एकदम वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विद्युत विभव का परिभाषा बताइए, साथ में इसकी बीमा भी आप तैयार करके रखिएगा। चलिए सबसे पहले यहाँ पे पेपर में लिखते समय क्या लिखेंगे, हेडिंग विद्युत विभव लिखेंगे कि विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर, क्या बोलेंगे कि विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर विद्युत विभव यानी कि V परीक्षण आवेश यानी कि प्लस क्यू नॉट को अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य यानी W तथा परीक्षण आवेश के मान का निष्पत्ति के क्या होता है, बराबर में होता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, वैद्युत विभव बोलते हैं। अच्छे से तैयारी कीजिए, ऐसे ही पेपर में आपको भी छाप के आना है। और इसकी बीमा क्या होती है बाबू, वैद्युत विभव की V की बीमा क्या होती है, तो M और L का पावर टू और T का पावर माइनस थ्री और A का पावर माइनस वन होता है। सबसे पहले आप जब आप वैद्युत विभव का फार्मूला याद करेंगे तो वहीं से आप बीमा भी निकालना जान जाएंगे। लेकिन ये सारा चीज अच्छे से तैयार करके रखिए, हाँ ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे चलेंगे यहाँ से अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों, ध्यान दीजिएगा, न्यूमेरिकल है, बहुत ही खतरनाक मोस्ट इंपॉर्टेंट। दूसरा का ख है कि किसी माध्यम में प्रकाश का वेग जो दिया है, यानी कि प्रकाश का वेग को v से डिनोट करते हैं, one point five into ten to the power eight metre per second दिया है और बोला है कि इस माध्यम में हवा में जाने वाली किरण के लिए क्रांति कोण यानी कि यहाँ पे क्रांति कोण सी का मान पूछा है, क्रांति कोण का मान बताइए। Very very most important question है आप सबके लिए, जितने भी प्यारे बच्चे पेपर देने चाहेंगे। सबसे पहले मैं बताया हूं कितने बार कि कोई भी न्यूमेरिकल आप कीजिए, सबसे पहले उसमें देखिए किस चीज का मान दिया है, आराम से उसको नोट कर लीजिए। सबसे पहले प्रकाश का वेग दिया है बाबू, कितना है, v का मान एक दशमलव पांच गुणे दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड। बिल्कुल सर ठीक, आगे बढ़ेंगे। एन पूछा है इसमें, एन मतलब पूछा नहीं है, हमको निकालना पड़ेगा। जब तक क्रांति कोण सॉरी जब तक एन का मान हमें पता नहीं चलेगा तब तक क्रांति कोण भी नहीं निकाल पाएंगे। इसलिए प्रकाश का निर्वात में चाल कितना होता है, तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड। बिल्कुल, यहां से अब क्या करेंगे, यहां पे अपवर्तनांक निकालेंगे इसका एन। एन बराबर क्या होता है, सूत्र फॉर्मूला कि एन बराबर सी बाई we. सी क्या है, निर्वात में प्रकाश की चाल है, और वी क्या है, ये प्रकाश का वेग है। ठीक, मान पुट अप कीजिए, निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर और यहाँ पे बटे में प्रकाश का वेग एक दशमलव पांच गुणे दस की पावर आठ, कटा देंगे क्रॉस, दस के पावर आठ से दस के पावर आठ कैंसिल, तीन में डेढ़ से भाग देंगे दो बार जाएगा, यही आपका आ गया क्रांति कोण, सॉरी क्रांति कोण करे एन का मान आ गया। ठीक है, अब हमें क्रांति कोण निकालना है, क्रांति कोण यानी साइन सी का मान। चलिए यहाँ पे हम आपको एक एक चीज हम बताएंगे। सबसे पहले क्रांति कोण निकालने के लिए फार्मूला भाई अच्छे से तैयार करो। क्रांति कोण, ठीक है, यानी कि इसी को बोलते हैं साइन सी, और साइन सी बराबर होता है वन अपान एन। ठीक है, याद रखिएगा। साइन सी का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, एक अबटा में एन, एन का मान कितना आया था भाई, दो आया था, एक जैसे वैसे रहेगा, एन का मान दो रख लीजिए। साइन सी बराबर we know that, हम जानते हैं कि कितने अंश का मान एक बटे दो होता है, तो साइन तीस अंश का मान एक बटे दो होता है। यहाँ पे साइन तीस अंश का मान रख लीजिए बाबू, और यहाँ पे क्रांति कोण हमारा सी का मान निकल के कितना आ गया, तीस अंश। ऐसे ही आपको क्वेश्चन लगाने हैं। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए सर, आगे क्वेश्चन जो है एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट, थोड़ा अच्छे से देखिएगा, नोट डाउन भी करने की कोशिश कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि एम्पियर का परिपथीय नियम किसे कहते हैं। पेपर में पूछेगा इसी तरीके से कि एम्पियर के परिपथीय नियम को लिखिए, उल्लेख कीजिए। तो ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कैसे लिखेंगे इसका उत्तर कि किसी बंद वक्र के परितः, यानी कोई बंद वक्र है उसके परितः यहाँ पे क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वहां की उसकी तीव्रता का रेखा समाकलन उस बंद वक्र द्वारा घिरे क्षेत्रफल से में से गुजरने वाली जो वैद्युत धारा होती है, इलेक्ट्रिक करंट, वो म्यू नॉट गुना के बराबर होती है, यानी म्यू नॉट गुना होती है। इसी को हम एम्पियर का परिपथीय नियम कहते हैं। थोड़ा अच्छे से इसको डिफाइन अच्छे से समझ के करिएगा, बिना देखे हुए आप किसी भी थ्योरी को लिखने की कोशिश कीजिए, वो मतलब जल्दी जल्दी याद होता है। ठीक, अब देखिए, अर्थात we know that कि यहाँ पे इंटीग्रेशन सी इंटू यहाँ वेक्टर we into यहाँ पे वेक्टर डीएल होता है, ये किसके बराबर होता है बाबू, म्यू नॉट इंटू आई के बराबर होता है। ठीक है ना, ये आप थ्योरी के बेस पे ये लिख सकते हैं। बस ऐसे ही पेपर में लिखना है। आगे बढ़े, अगला जो क्वेश्चन है दूसरा के घ, देखिएगा प्यारे बच्चों, आराम समझने की कोशिश करें। जितने भी बाबू अभी नए नए जुड़ रहे हो, 2025 में पेपर देने वाले हो, तो हिंदी हो, इंग्लिश हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे मिलेंगे और एकदम पीडीएफ के साथ। तो एकदम चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरा के घ देखिए, कह रहा है इसमें कि एक एक दशमलव जीरो जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल के धारा लूप में दो एम्पियर, बोला है कि दो एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, हो रही हो तो उत्पन्न चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मान ज्ञात कीजिए। एकदम ही आईएमपी क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले मैंने बताया है कि जिस चीज का मान दिया है पहले लिखिए, फार्मूला अप्लाई कीजिए, आंसर निकालिए। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे किसका मान दिया है, एरिया यानी कि क्षेत्रफल दिया है, एक दशमलव जीरो जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया है, तो एरिया को ए से डिनोट कर लीजिए, ए बराबर एक दशमलव जीरो जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, इसके बाद ये दो एम्पियर क्या है, धारा का मान है, तो आई से डिनोट करते हैं धारा को, आई इक्वल टू दो एम्पियर लिख लेंगे बाबू। ठीक है, अब देखिए इसमें पूछा है ना कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण यानी कि एम इक्वल टू, यहाँ पे फॉर्मूला लगाइए, क्या होता है, एम बराबर आई इंटू ए होता है। आई क्या है, धारा है, ए क्या है, क्षेत्रफल है उसका, तो एम बराबर यहाँ पे आघूर्ण निकालिए दो गुणे दस, यहाँ पे देखिए आई का मान दो है ना तो दो रखेंगे, यहाँ पे एरिया कितना दिया एक सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ए रखेंगे। अब यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर में चेंज कर लेंगे बाबू, इसलिए यहाँ गुणे दस की पावर माइनस चार हो जाएगा। ठीक, आराम से समझिए। अब इसी को गुणा करेंगे ना, दो गुणे दस की पावर माइनस चार एम्पियर इंटू मीटर स्क्वायर, यही इसका क्या आ गया, द्विध्रुव आघूर्ण का मान आ गया। बिल्कुल ऐसे ही पेपर में आपको भी लिख के आना है। ठीक है, चलते हैं आगे वाला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ से दूसरा का क्या है प्यारे बच्चों, अंग। दूसरा के अंग नंबर क्वेश्चन क्या है इसमें, एकदम बढ़िया सा क्वेश्चन है। लेंस की क्षमता से तात्पर्य क्या है, यानी कि लेंस की क्षमता का परिभाषा पूछा है आपसे, और इसका मात्रक क्या होगा ये भी पूछा है। तो आप किसी भी मतलब कि थ्योरी को जब याद कर रहे हो तो उसका मात्रक दिया है तो मात्रक भी साथ में बीमा भी अच्छे से तैयार रखना। ठीक, सबसे पहले लेंस की क्षमता का परिभाषा पूछा है, लिखेंगे हेडिंग लेंस की क्षमता में कि लेंस की क्षमता उसकी मीटर में नापी गई फोकस दूरी के व्युत्क्रमण यानी कि व्युत्क्रम के बराबर होती है, जिसे हम लेंस की क्षमता कहते हैं, ठीक है ना। अभी इस पे जब हम न्यूमेरिकल अभी जस्ट बताएंगे ना तो आपको पूरी अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, और लेंस का मात्रक क्या होता है, लेंस का क्षमता का, इसका मात्रक डायोप्टर होता है, हिंदी में डायोप्टर लिखते हैं और इसको इंग्लिश में कैपिटल डी से भी डिनोट करते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से आप तैयार कर लेना। अब इसमें कुछ है नहीं, बस इतना पूछा है, इतना ही आंसर करना है। आगे चलेंगे, अब हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न में चलेंगे। प्यारे बच्चों ध्यान रखना, यहाँ पे क्या स्टार्ट हो रहा है, लघु उत्तरीय प्रश्न। और आपके लिए मैं इतना वर्क किया हूं कि आपको एक एक चीज लिख करके मॉडल तैयार किया हूं, इसमें से काफी क्वेश्चन फंसने का चांस है। देखिए तीसरा के क क्या है कि एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में यहाँ पे कह रहा है कि विभवांतर का वर्ग माध्य जो है मूल का मान दिया है, यहाँ पे सौ अंडर रूट दो है, यहाँ पे सौ अंडर रूट दो वोल्ट में है। और ज्ञात क्या करना है, पहले नंबर कि विभवांतर का शिखर मान बताइए, और दूसरा पूछा इसमें कि पूरे चक्र के लिए विभवांतर का औसत भी मान बताइए। सबसे पहले क्या क्या दिया है नोट करो। चलिए सबसे पहले हल करेंगे फर्स्ट नंबर विभवांतर का शिखर मान के लिए। तो यहाँ पे वी आर एम एस बराबर हम लिखेंगे, क्या दिया है इसका मान, यहाँ पे वी आर मध्य मूल मान क्या दिया इसका, सौ अंडर रूट दो वोल्ट में दिया, ठीक है, बढ़िया बात है। इसके बाद विभवांतर का शिखर मान पूछा है ना, तो फार्मूला क्या होगा इसके लिए, फार्मूला होता है वी आर एम एस बराबर V naught upon under root two, ये लिखिएगा, ठीक। तो यहाँ पे वी नॉट बराबर लिखेंगे दो अंडर रूट में अगुणे V R S, V R M S. तो वी आर एम एस का मान निकालना है, तो यहाँ से सिंपल तरीके से क्या करेंगे, अंडर रूट दो अगुणे यहाँ पे, यहाँ पे दिया है वी आर एम एस का मान, यही रखना है बस इसके जगह पे सौ अंडर रूट टू, अंडर रूट दो में अंडर रूट दो से मल्टीप्लाई करेंगे दो हो जाएगा, और सौ में मल्टीप्लाई कर देंगे फिर कितना हो जाएगा, दो सौ वोल्ट में आ गया। हमारा शिखर मान कितना आ गया बाबू, दो सौ वोल्ट आ गया। ऐसे ही करना है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन इसमें है कि पूरे चक्र के लिए विभवांतर का औसत मान बताइए, कि पूरे चक्र में कितना इसका विभवांतर का औसत मान होगा। चलिए ध्यान दीजिएगा कैसे करेंगे इसको। दूसरा नंबर का सूत्र लगाएंगे कि पूरे चक्र के लिए विभवांतर का औसत मान जो होता है, यहाँ पे देखिए क्या लिखेंगे, v इक्वल टू दो गुणे अर्ध चक्र के लिए विभवांतर का औसत मान, यहाँ पे क्या होता है, दो गुणे यहाँ पे टू पाई के रूप में अर्ध चक्र है ना, इसलिए टू पाई इंटू प्रत्यावर्ती विभवांतर का शिखर मान जो हम लोगों ने अभी निकाला है जस्ट वहां पे 200 वोल्ट में, उसी को रखेंगे, जिससे दो अगुणे दो बटे पाई और यहाँ पे हमारा शिखर मान जो आया है 200, इसको गुणा करेंगे। इसमें देखिए दो दूनी के चार, चार दूनी के आठ सौ बटे में ये क्या है, पाई है। अब यहाँ से पाई का मान बस रख लेना तीन दशमलव एक चार, डिवाइड कर देंगे तो ये दो सौ चौवन दशमलव आठ वोल्ट ये आ जाएगा। हमारा ये भी मान आ गया, ठीक है ना, पूरी चक्र का विभवांतर का औसत मान दो सौ चौवन दशमलव आठ वोल्ट में। अच्छे से एक एक चीज को डिफाइन कर लीजिए और तैयार करिए ऐसे, ठीक है। चलते हैं यहाँ पे तीसरा का ख पे, एकदम बढ़िया सा क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। क्या पूछा है इसमें बाबू, लिखा है ना तीसरा का ख कि डेविसन तथा जर्मर, आप इस क्वेश्चन को अच्छे से तैयार करके जाना। डेविसन तथा जर्मर ये दोनों साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक हैं, और कह रहे हैं कि डेविसन तथा जर्मर के प्रयोग से क्या निष्कर्ष प्राप्त होता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में ये पूछा जाता है। तो लिखेंगे कि डेविसन तथा जर्मर विश्लेषण द्वारा यह पाया जाता है कि इलेक्ट्रॉन से संबंध तरंग दैर्ध्य का मान डी ब्रॉगली के अनुसार इलेक्ट्रॉन से संबंधित तरंग दैर्ध्य के मान के इक्वल होता है, यानी कि उसके बराबर में होता है। यही दोनों साइंटिस्ट डेविसन और जर्मर ने बताया था। इसको अच्छे से थोड़ा तैयार कर लेना, ठीक है। चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप से, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, पढ़िएगा ध्यान से। देखिए तीसरा का ग नंबर पे चले आए हैं कि एक उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस की फोकस जो दूरी है क्रमशः दे रखा है बाबू 10 सेंटीमीटर वो 50 सेंटीमीटर, और दोनों लेंस जो है संपर्क में रख दिया है, एक दूसरे के संपर्क में है। तो इस युग्म से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर कोई वस्तु भी रख दिया है और कह रहा है कि वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति बताइए। Very very most important question है, ध्यान रखिएगा प्यारे बच्चों। ये लेंस जो है उत्तल भी है अवतल भी है, दोनों लेंस की बात किया है। बहुत सारे बच्चे एक ही लेंस समझेंगे तो ये क्वेश्चन मिस्टेक कर सकते हैं, इसलिए ध्यान रखिएगा उत्तल लेंस है और अवतल लेंस। इसमें चिन्ह परिपाटी के अनुसार हम लोग सॉल्व करेंगे, चिन्ह परिपाटी याद नहीं रहेगा भाई, गलती हो सकता है। तो यहाँ पे इसकी जो फोकस दूरी दिया है दोनों का दे दिया, उत्तल का 10 दिया है और अवतल का 50 दिया है, और दोनों से संयुग में रखा है, दोनों को एक साथ रखा है और बोला है इसमें कि 25 सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु भी रख दिया है। वी का मान ज्ञात कीजिए, स्थिति बताइए इसका प्रतिबिंब का। सबसे पहले क्या करेंगे बाबू, उत्तल लेंस की फोकस दूरी एफ वन से डिनोट कर लीजिए, क्योंकि दो फोकस दूरियां दिया है ना, तो एफ वन से ये हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, ये भी प्लस में, क्योंकि उत्तल की फोकस दूरी प्लस में होगी लेंस की। अवतल लेंस की फोकस दूरी एफ टू से डिनोट कर लीजिए, ठीक है। इसको हम लोग किस चीज से डिनोट करेंगे, माइनस पचास सेंटीमीटर, ठीक है, क्योंकि अवतल में फोकस दूरी ऋणात्मक होती है इसलिए माइनस लगा देंगे, ठीक।
एक चीज, और वस्तु की दूरी जो u बराबर होती है सदैव वो ऋणात्मक होती है y वो रखे जाने की वजह से, तो इसलिए माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। ये हम लोगों को तीन चीजों चीजें दे चुका है इसमें से। अब करना क्या है कि संयुक्त लेंस की फोकस दूरी one by F equal to का मान निकाल के संयुक्त फोकस दूरी निकालेंगे। फोकस निकलते ही प्रतिबिंब की स्थिति भी निकाल लेंगे। चलिए सबसे पहले फॉर्मूला लगाइए संयुक्त फोकस दूरी का, one by F equal to one बटा एफ वन और plus one by F two होता है, ये याद रखिएगा बाबू, ठीक है। इसमें मान रखिए वन बाई एफ यहाँ पे कितना हो जाएगा बराबर एक बटे दस एफ वन का मान हो जाएगा, और प्लस एक बटे एफ टू का मान एक बटे माइनस में पचास, प्लस माइनस गुणा करिएगा फिर माइनस, यानी कि सॉल्यूशन कर ही लिया जाए, एक बटे एफ बराबर एक बटे दस माइनस एक बटे पचास। अब देखिए इसका एलसीएम लेंगे पचास, यानी कि डायरेक्ट ही चार बटे पचास आ जाएगा। इसको हम लोग क्या करेंगे बाबू, यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे हम लोग सीधे सीधे इसको दो दूनी के चार और ये पच्चीस, यानी कि दो से ऊपर नीचे काटेंगे तो यहाँ पे दो बटे पच्चीस आ जाएगा ना, बिल्कुल। एक बटे एफ का मान हम लोगों ने कितना ला लिया, दो बटे पच्चीस। अब लेंस का सूत्र लगाइए, क्यों? क्योंकि प्रतिबिंब की स्थिति निकालना है, v का मान हमें दिखाना है कितना होगा। अब एक बटे एफ बराबर होता है लेंस का सूत्र एक बटे we minus एक बटे यू. अब मान पुटअप कीजिए, एक बटे वी का मान हमें निकालना है और एक बटे एफ का मान यहाँ पे हम लोगों ने निकाल लिया है दो बटे पच्चीस, और एक बटे यू का मान भी दिया है माइनस का पच्चीस, क्योंकि वस्तु की दूरी दिया था ना, तो वही चीज़ बस रखना है। और सॉल्यूशन तो आप बिल्कुल आसानी से कर ही लेंगे। चलिए समझा देते हैं, कोई दिक्कत ना हो। चलिए एक बटे भी प्रतिबिंब की स्थिति बराबर एक दो बटे पच्चीस, ये किसका मान है, ये एक बटे एफ का मान हम लोग निकाला था जस्ट, प्लस एक बटे पच्चीस ये किसका है, वस्तु की दूरी जो है उसको रखें, दोनों का कैलकुलेशन कर लीजिए, एलसीएम इक्वल है, तीन बटे पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। एक बटे वी का मान कितना आ गया हम लोग का, तीन बटे पच्चीस, और v का मान निकालना है, तिर्यक गुणा करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई पच्चीस बटे में तीन, इसको पॉइंट में बदलिए आठ दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर, ये हमारा प्रतिबिंब की स्थिति आ गई। इतने दूरी पर हमारा प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है ना। कोई डाउट तो नहीं है ना? कोई डाउट हो कमेंट कर दीजिएगा। चलते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ बाबू, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है तीसरा का घ पे, तीसरा का घ, हाँ प्यारा सा क्वेश्चन है, परिपथ से रिलेटेड क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन पेपर में हर एक साल पूछा जाता है। पहले तो क्वेश्चन को आसानी से पढ़ेंगे, आराम से समझेंगे कि संलग्न चित्र में प्रदर्शित संधारित्र में संचित ऊर्जा का ज्ञान मतलब मान ज्ञात करना है। सबसे पहले बाबू इसमें देखिए क्या चीज से, ये जो एक प्रतिरोध जोड़ा है दो ओम का, फिर में यहाँ पे पांच ओम का दो एम्पियर की धारा इस माइक्रोफैराड दो। सबसे पहले कि संलग्न चित्र में ऊर्जा निकालने के लिए सब प्रतिरोध दिया, इसका।